आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा चैप्टर Dusk. ये चैप्टर एक ड्रामा है। क्या आज से पहले कभी भी आपने किसी ड्रामे चैप्टर को पढ़ा है? अगर हाँ तो बहुत अच्छी बात है। अगर आज से पहले आपने कभी भी ड्रामा नहीं पढ़ा है और आपको नहीं पता ड्रामा क्या है, तो मैं आपको इस वीडियो में सभी कुछ बताऊंगा कि ड्रामा क्या होता है और ड्रामा जो है वो कहाँ पर होता है और उसमें क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, मैं सभी बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा। उसके बाद आपको मैं ये चैप्टर Dusk एक्सप्लेन करूंगा, जो कि एक ड्रामा चैप्टर है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि ड्रामा होता क्या है। तो चलिए अब मैं आपको ड्रामे के बारे में बताता हूँ। तो क्या होता है, आज के ज़माने में तो आपके घर में टेलीविज़न है, मोबाइल फ़ोन है, जिससे कि आपको एंटरटेनमेंट भी मिल जाता है और आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ भी मिल जाती है। बट पहले के ज़माने में ऐसा नहीं हुआ करता था। पहले कोई टेलीविज़न नहीं होता था, रेडियो भी नहीं होता था बहुत पहले। तो उस ज़माने में बहुत पहले, बहुत पहले ड्रामा ऑर्गेनाइज़ किया जाता था और उस ड्रामे में कुछ कैरेक्टर्स होते थे। ड्रामा में कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता था, ठीक है। इन कुछ कैरेक्टर्स होते थे और उस ड्रामे के थ्रू कुछ मैसेज दिया जाता था लोगों को। और जो ड्रामा होता था वो एक स्टेज पे होता था। ड्रामा स्टार्ट होने से पहले कर्टन लगा हुआ रहता था और जैसे ही ड्रामा स्टार्ट होता था तो कर्टन हटता था, फिर ड्रामा स्टार्ट होता था। तो आपको ड्रामा समझ में आ गया क्या है। और आज के टाइम में भी बहुत ऐसे गांव हैं और स्कूल है जहां पर ड्रामा ऑर्गेनाइज करके कुछ मैसेज कन्वे किया जाता है, लोगों को कुछ मैसेज दिया जाता है, अवेयर किया जाता है लोगों को, और कुछ मोरल वैल्यूज़ सिखाई जाती है बच्चों को, बड़े को, बड़ों को। तो इसके लिए ड्रामा का इस्तेमाल किया जाता है। I hope drama क्या होता है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ड्रामा, ड्रामा का एक सिटिंग होता है जहाँ पे ड्रामा ऑर्गेनाइज होता है। ड्रामा एक स्टेज में होता है और उस स्टेज में, स्टेज के आगे कुछ लोग बैठे हुए रहते हैं। और जो ड्रामा होता है, ड्रामा में कर्टेन लगा हुआ रहता है पहले, फिर कर्टेन हटता है तो ड्रामा स्टार्ट होता है और ड्रामा में कुछ कैरेक्टर्स होते हैं। तो ये हो गई बात ड्रामे की। और आज हम लोग जिस चैप्टर को पढ़ेंगे, इस चैप्टर का नाम है Dusk. तो हम लोग सबसे पहले समझेंगे Dusk का मतलब क्या होता है। तो Dusk का मतलब होता है शाम। तो शाम, आप बोलोगे कि शाम तो इवनिंग को भी कहते हैं। हाँ, इवनिंग को कहते हैं शाम, बट जब एकदम जब सूरज जब ढलने वाला होता है, अंधेरा रहता है और लाइट भी रहता है थोड़ा-थोड़ा, तो उस समय को Dusk बोलते हैं। और मैं आपको बता दूं, Dusk का जो अपोजिट होता है वो होता है डॉन, D A W N. Dawn बोलते हैं सुबह को, जब सूरज निकलता है, जब थोड़ा अंधेरा रहता है और सूरज उस वक्त निकलता है तो उसे कहते हैं डॉन, और Dusk उसका अपोजिट। तो आपको ये Dusk का मतलब क्लियर हो गया।
अब जब आप Dusk का मतलब समझ ही लिए हो तो अब तो आपको आइडिया मिल चुका होगा कि ये जो ड्रामा है ये कुछ शाम के वक्त का होगा। इस ड्रामे के अंदर जो स्टोरी है वो जो हो रही है घटना, वो शाम के वक्त का होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग मेन एलिमेंट देखते हैं एक ड्रामे का, और वो मेन एलिमेंट को कहते हैं कैरेक्टर। कि इनमें जो है ये ड्रामा, इनमें कौन-कौन मेन कैरेक्टर है। तो जो सबसे पहला कैरेक्टर है उसका नाम है नॉर्मन गॉट्सबाय, दूसरा नाम है हैरी क्रिस्पिन, तीसरा है एक ओल्ड मैन और चौथा है एक यंग मैन। ओल्ड मैन का मतलब बूढ़ा आदमी है और यंग मैन का मतलब कोई जवान आदमी है। आपको कैरेक्टर्स के बारे में पता चल गया अब कि पहला है नॉर्मन गॉट्सबाय, दूसरा है हैरी क्रिस्पिन, तीसरा है एक ओल्ड मैन और चौथा है यंग मैन। तो चलिए अब मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि ये जो नॉर्मन गॉट्सबाय है ना, ये काफ़ी तेज़ है, ठीक है, और तेज़ है और ऑब्जर्व करता है चीज़ों को। ऑब्जर्व करना मतलब कि, कि कोई भी जब चीज़ हो रहा है, जब कोई कुछ कर रहा होता है, तो ये नॉर्मन गॉट्सबाय बहुत ध्यान से देखता है उस चीज़ों को, इसका आदत ही रहता है ऐसा। और हैरी क्रिस्पिन जो है वो नॉर्मन गॉट्सबाय का फ्रेंड है, ठीक है। तो ये तो हो गई कैरेक्टर्स की बात। अब देखते हैं सीटिंग। ये सब जो है ये नॉर्मन गॉट्सबाय और हैरी क्रिस्पिन ये दोनों बैठा हुआ है हाइड पार्क लंदन में, ठीक है। अब जो होता है, अब सीन वन, अब जो है कर्टेन हटेगा और अब ये ड्रामा स्टार्ट होगा, ठीक है। तो बहुत एक्साइटेड हो जाइए और ध्यान से देखिएगा आगे का एक्सप्लेनेशन। ओके, मैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर रहा हूँ। अब कर्टेन खुला और drama start. The time is about 6:30 in the evening. It is gradually getting darker. Sound of horse hooves in the distance, slowly getting fainter. A bench, Norman Gortsby, his friend Harry Crispin, and an old man sitting on the bench. While Gortsby is well dressed, the old man has a beaten look about him. He is wearing an old, well-worn suit. As Gortsby looks at him, the man gets up from the bench and walks slowly, exits left. Scene one, जब कर्टन खोला तो उस वक्त समय हो रहा था सिक्स थर्टी इवनिंग में, और अब अंधेरा होने ही वाला था और घोड़ों की आवाज़ आ रही थी दूर कहीं रास्ते से। और एक बेंच था जो कि पार्क के बीच में रख, रखा हुआ था और उस बेंच पर नॉर्मन गॉट्सबाय और उसका फ्रेंड हैरी क्रिस्पिन बैठा हुआ था और एक ओल्ड मैन भी बैठा हुआ था।
तीनों लोग एक साथ बैठे हुए थे। Sitting on the bench while Gortsby is well dressed, जो गॉट्सबाय था वो बहुत अच्छे से वेल ड्रेस्ड था, बहुत अच्छे से कपड़े पहने हुए था। The old man has a beaten look about him, he is wearing an old, और जो ओल्ड मैन था वो फटा हुआ कपड़ा पहना हुआ था, कोट जो था उसका फटा हुआ था। As Gortsby look at him the man gets up from the bench and walk slowly exits left. और जैसे ही और जिस तरीके से गॉड्समैन गॉड्सबाय जो था वो ओल्ड मैन को देख रहा था तो ओल्ड मैन को बुरा लगा और वो उठकर वहाँ से चला गया। गॉड्सबाय टू क्रिस्पिन, गॉड्सबाय बोलता है अपने फ्रेंड क्रिस्पिन को, there is something really tragic about this man, that suit is in a bad condition, I wonder where he is going, maybe a boarding house whose rent he can barely pay. You can not know what people are like just by looking at them. Gortsby अपने फ्रेंड क्रिस्पिन को बोलता है कि क्या तुम ये बूढ़े आदमी को देख रहे हो, क्या इसमें कुछ अजीब नहीं है? That suit is in bad condition, उसके जो सूट है वो बहुत अजीब कंडीशन में है। I wonder where he is going, और फिर मुझे, मैं सोच रहा हूँ कि ये कहाँ जा रहा होगा। फिर बोलता है कि maybe a boarding house, boarding house होता है एक ऐसा घर जहाँ पर आप कुछ दिन के लिए रहते हो कुछ पैसे देकर। तो बोल रहा है गॉड्सबाय क्रिस्पिन को कि शायद ये किसी बोर्डिंग हाउस में रहता होगा तभी, और शायद वहाँ का भी ये बिल पे नहीं कर पाता हो, कर पा रहा होगा। You can not know what people are like just by looking at them. As they talk, और इस तरीके से जब बात कर रहा था, एक young man enters, sit down on the bench, mutter to himself, his action are extra exaggerated, drawing attention to himself. और ऐसे जब बात कर रहा था गॉड्सबाय और क्रिस्पिन, तभी एक लड़का आया, यंग मैन, और वो बैठ गया और वो इस तरीके से अजीब हरकत कर रहा था कि कोई भी उसे देखकर मतलब उसकी तरफ नज़र चला ही जाए। Gortsby responding to the man obvious need for attention, you don't seem in good temper. Gortsby देखा जब इस यंग मैन को कि अजीब कर रहा था पागलों के जैसा, तो बोला you don't seem in a good temper, तुम अच्छे मूड में नहीं दिख रहे हो। फिर यंग मैन बोलता है टर्निंग ईगरली टू गॉड्सबाय, और फिर जैसे ही सुना यंग मैन तो गॉड्सबाय की तरफ देखकर बोलता है you would be wouldn't be in a good temper if you were in a fix. I am in, I have done the silliest thing I have ever done in my life. Young man बोलता है कि कोई जब कुछ गड़बड़ कर दे तो वो ठंडे दिमाग से नहीं रह सकता है। I am इन, और मैं गड़बड़ कर चुका हूँ। I have done the silliest thing I have ever done in my life, और मैं बहुत ही अजीब सा मिस्टेक कर दिया हूँ अपनी ज़िंदगी का।
Gortsby in a disinterested tone, yes, glances sideways at Crispin. और जो गॉट्सबाय है फिर बोलता है कि हाँ, मतलब वो गॉट्सबाय ऐसा शो करना चाह रहा था कि वो इंटरेस्ट नहीं है उसका बात सुनने में। और फिर वो अपने फ्रेंड क्रिस्पिन की ओर देखने लगा। फिर यंग मैन बोलता है, Then the young man said, I got to London just this afternoon with plans to stay at the Patagonian Hotel in Brick Lane Square. When I got there, I found it had been pulled down some weeks ago and a cinema theatre was coming up on the site. Young man बोलता है गॉड्सबाय को कि मैं आज ही दोपहर को यहाँ आया था लंदन और मैं ये प्लान करके आया था कि मैं पैटागोनियन होटल में रुकूंगा जो कि ब्रिक स्रीन स्क्वायर में है। और मैं जब वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर होटल नहीं था, वहाँ पर एक सिनेमा हॉल आ रहा था। क्रिस्पिन ऑलमोस्ट स्माइलिंग स्माइलिंग फिर जो क्रिस्पिन था गॉड्सबाय का फ्रेंड, वो स्माइल कर रहा था और बोला that must have come as a shock. और फिर बोला जब तुम ये देखे होगे तुम्हें तो शॉक लग गया होगा। यंग मैन बोलता है yes it was, but the taxi driver who had taken me there recommended another hotel some way off. I went there and got a room. I sent a letter to my people, giving them the address, and then went off to buy some soap. I would forgotten to pack any soap and I hate using hotel soap. Then I strolled about a little and looked at the shops. When I decided to go back to the hotel, I suddenly realized that I didn't remember its name or even what street it was. There is a nice situation for a fellow who hasn't any friend or connection in London. By the way, मैं आपको एक चीज़ पहले बता देता हूँ कि ये जो यंग मैन है ना, ये यंग मैन एक चोर है जो कि दूसरों को बेवकूफ़ बनाकर पैसे ठगता है। तो चलिए अब मैं आपको वो क्या बोला वो समझा देता हूँ। तो वो जब क्रिस्पिन बोल रहा है कि ये देख के तो तुम्हें शौक लग गया होगा कि जब तुम वहाँ पहुँचे तो होटल ही नहीं था, वहाँ सिनेमा हॉल था। तो यंग मैन बोलता है यस it was, हाँ मुझे बहुत शौक लगा, but the taxi driver who had taken me there recommended another hotel some way off. पर मैं जैसे उस होटल के पास पहुंचा वहाँ सिनेमा हॉल था तो मुझे शौक तो लगा, बट जो मेरा टैक्सी ड्राइवर था वो मुझे बोला कि एक और होटल है कुछ दूर में, तो आप वहाँ चलिए। I went there and got a room, और फिर मैं वहाँ पर एक रूम ले लिया। I sent a letter to my people, और फिर बोला कि मैं अपने आदमियों को एक लेटर लिखा, giving them the address and then went off went out to buy some soap. और मैं अपने लोगों को लेटर लिखा और फिर मैं बाहर साबुन खरीदने के लिए चला गया, क्योंकि या ये ये यंग मैन बोला है कि मुझ, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है कि मैं होटल का साबुन इस्तेमाल करूं। और फिर बोलता है कि जब मैं साबुन लेने के लिए बाहर गया तो मैं होटल का रास्ता ही भूल गया और ऐसा था कि मुझे होटल का नाम भी नहीं पता और होटल जाना कैसे है वो, वो भी नहीं पता। There is a nice situation for a fellow who hasn't any friend or connections in London. और फिर बोलता है कि ऐसे लोगों का क्या हाल होगा जब किसी का उस लंदन में कनेक्शन ही नहीं है किसी के साथ, उसका कोई दोस्त नहीं है और वो लंदन जैसे शहर में गुम हो जाए। तो <laughs> आगे आप देखना कि ये किस तरीके से बेवकूफ़ बनाता है क्रिस्पिन और गॉड्स बाय को पैसे ठगने के लिए, ये यंग मैन जो है। ओके, तो फ्रेंड्स आज वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसका सेकंड पार्ट बनाऊँ, तो आप सेकंड पार्ट चेक कर लेना। सेकंड पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, आप पहले ब्रेक ले लो थोड़ा सा, फिर आप सेकंड पार्ट देखना। Okay, thank you so much for watching. और एक बार आप अपने से ये चैप्टर को पढ़ लें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.